आप देख रहे हैं news 24, आपके साथ मैं हूं manak gupta और मेरे साथ स्क्रीन पर आप देख रहे हैं राज्यसभा के सांसद संजय सेठ को, जो कि सिर्फ एक राज्यसभा सांसद नहीं है, पिछले कई हफ्तों से सोशल मीडिया में, मीडिया में, अखबारों में, सब जगह संजय जी छाए हुए हैं। और वो इसलिए छाए हुए हैं क्योंकि संजय सेठ ने राज्यसभा का चुनाव विपरीत परिस्थितियों में जीता है bjp की तरफ से। संख्या पूरी नहीं थी, उसके बावजूद samajwadi party के कई विधायकों ने bjp के प्रत्याशी संजय सेठ के पक्ष में क्रॉस वोटिंग की और संजय सेठ एक बार फिर राज्यसभा पहुंच गए। बहुत स्वागत और सबसे पहले बधाई आपको संजय जी राज्यसभा चुनाव जीतने पर, ऐसे में जब लग नहीं रहा था कि आंकड़े आपके पक्ष में है।
धन्यवाद। नहीं, धन्यवाद आपका। और, अ, आंकड़े तो हमारे पास पहले से, हम लोग जब जिस वक्त नामांकन किया था उसी वक्त से कैलकुलेशन करके हम लोगों ने जो देखा था उसके हिसाब से बन रहा था, लेकिन, अ, उसके बाद जो विधायक हमारे साथ में जुड़े वो एक संख्या और बढ़ गई।
कैसे आपने जुगाड़ किया इन विधायकों का जो samajwadi party से आए आपकी तरफ?
आपने देखा होगा मेरे 43 वोट मिले हैं। जो नहीं नहीं, किसी कोई जुगाड़ इसमें नहीं लगा है। इसमें उन सारे विधायकों के अपने अपने अलग-अलग मुद्दे थे और वो अपने आप जुड़े हैं इसके अंदर। कुछ विधायकों की परेशानी ये थी कि भाई, अ, जिस पार्टी में वो थे वहाँ पे उनको रामलला के दर्शन करने जाने से रोका गया, तो उनको जो उनका राम भक्ति का प्रेम था उसके हिसाब से उनको ये लगा कि भाई हम इस, अ, जगह जाने से अगर हमें रोका जा रहा है तो हम दूसरी पार्टी के अपना विरोध जताएंगे अगर हम इनको दूसरी पार्टी को वोट देंगे। तो ये उनका मुद्दा था। एक विधायिका का मुद्दा ये था कि उनके पति की हत्या हुई थी और उनका आज तक उनके जो भी, ए, जो जिन्होंने हत्या की थी उनके साथ में उनका कोई इंसाफ नहीं मिला था। माननीय योगी जी ने उनको इंसाफ दिलाया तो उसके वो प्रेरित थी। तो इस तरीके से कई मुद्दे थे जिसके वजह से वो लोग साथ जुड़े। हमने किसी से कोई बात नहीं की थी।
संजय जी, संजय जी, akhilesh yadav ने कहा सारे विधायक जो samajwadi party की तरफ से क्रॉस वोटिंग करके bjp की तरफ गए हैं उनको पैकेज ऑफर किए गए हैं। पैकेज, उस पैकेज में <laughs> क्या क्या है वो कह रहे हैं हमें सब पता है।
नहीं, मैंने, मैंने नहीं, नहीं, पैकेज उनको भगवान राम का मिल रहा है, उस भगवान राम के पैकेज पे वो लोग आए हैं, हमारे पैकेज पे कोई नहीं आया है। सब भगवान लला के, राम लला के पैकेज पे चल रहे हैं।
अब वो ये भी कह रहे हैं, देखिए आठवां जो प्रत्याशी bjp ने उतारा वो जानबूझकर एक ऐसे इंडस्ट्रियलिस्ट, ऐसे उद्योगपति को उतारा जिसके बाद बहुत पैसा है और आपके पास तो सैकड़ों करोड़ की संपत्ति है, बड़े जाने माने उद्योगपति हैं आप। अब ये आरोप है कि जानबूझकर bjp ने आपको उतारा ता, ताकि आप विधायकों का जुगाड़ कर सकें।
नहीं, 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 देखिए ऐसा है, मैं पहले भी राज्यसभा का मेंबर रहा हूँ और भाजपा ही से मेरा मैं मेंबर था, तो उन्होंने मेरी उपयोगिता को देखा हुआ है कि मैं किस तरीके से उनके साथ में, उनके उनके हर मुद्दे में उनके साथ में रहा हूँ और मैंने भाजपा के लिए बहुत काम भी किया है। मैं उनकी जनविश्वास यात्रा में भी पूरे पंद्रह दिन लगातार उनके साथ में मैंने सेवा की थी। मैं चुनाव में भी पूरी तरीके से लगातार भाजपा के हर कार्यक्रम में मेरा सहयोग रहता था, तो वो देख के उन्होंने दिया है, ना कि मेरे इंडस्ट्रियलिस्ट बैकग्राउंड को देख के दिया है।
ओके संजय जी, पहले आप samajwadi party में थे, आप मुलायम सिंह के काफी करीबी थे, akhilesh yadav के भी आप एक अच्छे विश्वास पात्र माने जाते थे। ऐसे में आपने पार्टी बदलने का फैसला क्यों किया संजय जी? लोग कहते हैं कि जैसे ही samajwadi party सत्ता से बाहर हुई, आपने भी सपा छोड़ दी और bjp में आ गए।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं था कि सपा सपा उस वक़्त जिस वक़्त मैंने छोड़ी उस वक़्त सपा सत्ता में थी या नहीं थी, लेकिन मैंने जो उस वक़्त छोड़ी थी वो मुद्दा एक केवल था तीन धारा 370 का, जो कि भाजपा ये चाहती थी कि इस बिल को पास करा के हम कश्मीर को भारत का अंग बनाएं, जबकि samajwadi party का एक ये रुख था कि नहीं साहब हम इसका विरोध करेंगे। मेरा इसमें एक डिफरेंट व्यू रहा। मैंने कहा नहीं, मैं धारा 370 देश के लिए हो रहा है, देश का एक बहुत बड़ा मुद्दा है जिसको बहुत सालों से ये हम लोग चाहते थे कि कश्मीर हमारे भारत का एक अंग रहे, और उस मुद्दे के ऊपर मैंने भाजपा samajwadi party छोड़ी थी। तो उस वक़्त samajwadi party सत्ता में नहीं थी, हम सत्ता के 2017 में सत्रह से सत्ता से चली गई थी, मैंने 2019 में छोड़ी है। मैं दो साल उसके बाद भी भाजपा samajwadi party में रहा हूँ।
ओके, ऑल राइट। संजय जी, अब जबकि आप bjp की विचारधारा से तालमेल बैठाकर चल रहे हैं, आपने जैसे मैंने पहले कहा सपा में आप काम कर रहे थे, अब आपको क्या लगता है इस बार के लोकसभा चुनाव में uttar pradesh में bjp कितनी सीटें जीतेगी आपके हिसाब से, क्योंकि आप तो वहीं से आते हैं?
देखिए, हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने एक 370 का नारा दिया है कि हमारी अपनी पार्टी 370 जीतेगी और गठबंधन के सारे साथियों को लेकर 400 के पार जाएगी। अगर वो 370 यहाँ भाजपा को अगर जीतना है और जीतेगी भी, तो उसको uttar pradesh में 80 की 80 सीटों के ऊपर कार्य करना पड़ेगा। और मैं उम्मीद करता हूं कि हमारे uttar pradesh में आज के दिन में जो काम हुए हैं, जो विकास के काम हुए हैं, जो भगवान का मंदिर हमारा आज 500 साल के बाद हम लोगों को यहाँ पे रामलला के दर्शन हो रहे हैं, मंदिर बना है, इन सारे मुद्दों के ऊपर। और सबसे बड़ा मुद्दा ये है कि आज एक गरीब अपनी गरीबी से बाहर आ रहा है, उसको इतने विकास के कार्य हम लोगों ने किए हैं, माननीय प्रधानमंत्री जी ने किए हैं, तो उन सबको देखते हुए हमारा तीन अस्सी के अस्सी सीटें होंगी। इसमें एक चीज़ और जोड़ना चाहूँगा, uttar pradesh एक बहुत विशेष प्रदेश है। यहाँ पे माननीय मुख्यमंत्री जी ने जिस तरीके से लॉ एंड ऑर्डर का काम किया है कि आज हर आदमी इतना खुश है उस लॉ एंड ऑर्डर को देख के कि दूसरी स्टेट के लोग आके ये कहते हैं कि भाई हमें uttar pradesh की तरीके से काम करना है। तो जब इतना बढ़िया काम हो रहा है तो भाई दूसरी पार्टी के लिए कहाँ जगह बचती है।
ओके संजय जी, मैं इसी पर आ रहा था, अगला मेरा सवाल यही था, योगी जी कैसा काम कर रहे हैं? दस में से अगर आपको कहा जाए योगी जी को चीफ मिनिस्टर के तौर पर नंबर देने हो, कितने नंबर देंगे आप?
दस में दस देंगे, मतलब आप हमें ग्यारह का अगर आप दें तो मैं ग्यारह दे सकता हूँ, लेकिन दस का दस तो देना ही देना पड़ेगा।
अच्छा।
और ये मैं अकेले नहीं देने वाला हूँ, ये पूरा हिंदुस्तान आज कह रहा है।
हाँ।
आज आप किसी भी स्टेट में जाइए, मैं अभी महाराष्ट्र गया हुआ था, वहाँ के बड़े सीनियर लीडर्स ये कह रहे थे कि साहब हम लोगों को योगी जी की फॉलो करनी पड़ेगी, क्योंकि उनके तरीके का काम करने के बाद ही हम लोगों को कुछ सफलता मिल पाएगी।
ठीक है, और अखिलेश के बारे में आपके क्या विचार हैं?
तो सब जगह की हर स्टेट के अंदर, चाहे वो अपोजिशन
akhilesh yadav 12 से 17 तक सीएम थे संजय जी, उनको 10 में से कितने नंबर देते हैं सीएम के तौर पर?
नहीं, अब देखिए अभी इस वक्त उनके बारे में हमें कुछ बोलेंगे तो वो कंट्रोवर्सी बनेगी, मेरे से वो कंट्रोवर्सी में मत डालिए मुझे। मैं इस वक्त अपने अपने मुख्यमंत्री जी के, जो इस वक्त हमारे मुख्यमंत्री हैं, उनके बारे में बात करिए, वही ठीक है। उनके बारे में इस वक्त मुझसे बात करा के आप कोई कंट्रोवर्सी में मुझे प्लीज़ मत डालिए।
नहीं नहीं नहीं, कंट्रोवर्सी मैं भी नहीं चाहता, मैं तो बस ये चाहता हूं क्योंकि आप samajwadi party में भी रहे, अब आप bjp में हैं, तो बी-, samajwadi party सरकार के 5 साल और bjp की यूपी में सरकार के अब, हाँ
नहीं, उन्होंने भी उन्होंने भी काम अच्छे किए थे, उन्होंने विकास के काम काफ़ी अच्छे किए थे,
जी जी,
मतलब उनके उनके समय में भी विकास हुआ था। लेकिन देखिए जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है आज किसी भी, मतलब मैं akhilesh yadav जी की सरकार से पहले की भी सरकारें जो रही हैं उनका लॉ एंड ऑर्डर या uttar pradesh के अंदर जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन थी वो आज बहुत बेहतर हुई है। और उसका नतीजा ये है कि आज आप देखिए कि कितने करोड़ रुपए, कितने लाखों करोड़ रुपए के निवेश uttar pradesh में आ रहे हैं। ये पहले नहीं आ रहे थे, यहाँ पे इंडस्ट्रीज की नहीं लग रही थी, तो कोई ना कोई वजह रही होगी जिसको देख के आज लोग आ रहे हैं और पहले नहीं आते थे।
आपने तो mulayam singh yadav के साथ ज्यादा करीबी से काम किया akhilesh yadav के मुकाबले, वो सरकार कैसी थी मुलायम सिंह की?
नहीं, मैं उस, उस सरकार में मेरा उस वक़्त मैं उतना एक्टिव नहीं था, मेरे उनसे बहुत व्यक्तिगत संबंध थे और मैं उनके साथ में काफ़ी उनके साथ में मिलता रहता था। मैं उस वक़्त सरकार उनकी नहीं थी, सरकार उस वक़्त भाजपा की थी जब मैं उनके साथ में था।
हम्म।
तो अखिलेश जी की सरकार में मैं उनके साथ में पूरी तरीके से रहा हूँ। तो वो उसमें मैंने आपसे कहा ना कि उन्होंने भी विकास के काम किए, उन्होंने भी अच्छे काम किए, लेकिन कुछ इस सरकार के कुछ अलग विशेषता है जिसके, जिसको देख के पूरा दुनिया के लोग आ रहे हैं यहाँ पे निवेश करने के लिए, यहाँ का आदमी सुख चैन से रह पा रहा है। तो ये यहाँ की इस सरकार की ये विशेषता है।
ओके संजय जी, जैसे आपने भी samajwadi party से bjp का रुख किया, अभी हाल में जयंत चौधरी भी इंडिया गठबंधन छोड़कर एनडीए में आ गए, फिर ओम प्रकाश राजभर वो भी पहले इंडिया गठबंधन अखिलेश के साथ ही थे, वो भी इधर आ गए। samajwadi party और congress के नेता कहते हैं ये सब दल बदलू हैं, पलटू हैं, धोखेबाज हैं, क्या जवाब देंगे आप उनको?
देखिए, जहाँ तक जयंत चौधरी जी का सवाल है, आज उनके ए, जो ग्रैंडफादर हैं चौधरी चरण सिंह जी, उनको भारत रत्न मिला है। ये सम्मान कहाँ किसी को मिलता है, बहुत कम लोगों को ये सम्मान मिलता है और ये बहुत दिनों से ये पेंडिंग चल रहा था कि इनको सम्मान ये मिलना चाहिए। अगर वो उसको, उसको वो सम्मान उनको मिला है तो उसकी वजह से ही इनका जैन जी का इसमें आना स्वाभाविक है। इसमें दल पलटू या पलटू का कोई मतलब नहीं होता है। जहाँ पे देखिए, अगर, अगर उनको पहले ये सम्मान मिल गया होता जो कि मिलना चाहिए था तो वो शायद कहीं ना जाते, लेकिन आज उनको इस वक्त उनको माननीय प्रधानमंत्री जी ने ये सम्मान दिया है, उसकी वजह से आए हैं। अच्छा, बाकी दलों का ये है कि वो अपने अपने हिसाब से देख रहे हैं कि माननीय मोदी जी के हाथों को मजबूत करने के लिए और उनके विकास के कार्यों, उनको भी तो अपने जनता के बीच में जाना होता है ना। जनता अगर ये कहती है कि भाई आज मुझे राशन फ्री का मिल रहा है, आज मुझे दवाइयाँ फ्री की मिल रही हैं, आज हमें इस अस्पताल के अंदर इलाज बहुत अच्छा हो रहा है, मेरे जनधन खाते में बिना पैसे की कोई भ्रष्टाचार हुए पैसा मिल रहा है, तो उन सारी चीज़ों को देखते हुए अगर अगर उन वो हाँ अपनी अपने ए, अपने दल को आगे बढ़ाने के लिए इधर आते हैं तो इसमें बुराई क्या है?
congress कह रही है और विपक्ष के नेता कि bjp ने ऑपरेशन लोटस चलाया, यूपी में भी चलाया, हिमाचल में भी चलाया, वहां भी देखिए congress के इतने सारे एमएलए को तोड़ लिया राज्यसभा चुनाव में, वहां तो सरकार पर संकट आ गया था। ये ऑपरेशन लोटस के आरोपों पर क्या जवाब देते हैं आप?
नहीं, देखिए ऐसा है कि जहाँ तक हिमाचल का सवाल है, अब congress अपने ही कुनबे को नहीं संभाल पा रही है, अपने ही लोगों को नहीं सेटिस्फाई कर पा रही है, तो इसमें भाजपा को क्यों दोष दिया जाता है? भाजपा ने तो किसी से जाके कहा नहीं कि हमें वोट दे दो। उनका, उन्होंने अपना विरोध जताया और विरोध जता के यहाँ पे इसमें विरोध, वोट दिया। इसी तरह से uttar pradesh में भी हम लोगों ने किसी एक विधायक से भी कोई बात नहीं की, सारे विधायकों ने अपनी मर्जी से अपने मुद्दों को देख के हमारे साथ में आए हैं। तो इसमें हम, इसमें भाजपा का कोई रोल ही नहीं है कि जिसको आप कह रहे हैं कि कौन सा लोटस वाला, आप क्या कह रहे हैं, वो ऑपरेशन लोटस चलाया, तो ये तो एक आप लोगों का बनाया हुआ है, इसमें हम लोगों का कोई मतलब नहीं है।
अच्छा, जो samajwadi party के विधायकों ने आपके पक्ष में वोट किया, अब अखिलेश जी कह रहे थे उन पर कार्रवाई होगी, क्या उनका bjp में स्वागत किया जाएगा संजय जी?
नहीं नहीं, बिल्कुल, अगर उन्होंने हमारी मदद की है तो हम लोग बिल्कुल उनका स्वागत करेंगे, अगर वो चाहेंगे तो।
ओके, हाँ हाँ, जाहिर है, जाहिर है। ओके, बहुत धन्यवाद Sanjay Seth news 24 पर आने के लिए, हमसे बातचीत करने के लिए। आपको एक बार फिर से बधाई और शुभकामनाएं संजय जी।
धन्यवाद, धन्यवाद जी, धन्यवाद, धन्यवाद।